दिल्ली गुरुग्राम बॉर्डर पर है लीला होटल जिसमें बम होने की सूचना आई अभी देखिए ये क्लियर नहीं हो पाया है कि ये मॉक्ट्रिल थी या वाकई ये सूचना मिली है क्योंकि पहले कहा जा रहा था मॉक्ट्रिल की संभावना जता ही जा रही थी और अब कहा जा रहा है कि ये सूचना सही है बम की जो सूचना मिली है वो कोई मॉक्ट्रिल नहीं है ऐसा कहा जा रहा है और इससे अब जो करंचारी है उनमें भी हरकम पमच गया है लीला होटल में ये बम की सूचना मिली है बड़ी कपर इस पक्या आपको बता रहे है कि उसके पास बम होने की सूचना थी बड़ी खबर उसक्ति हम आपको बता रहे हैं बहुत बड़ी खबर उसक्ति बम की सूचना से हड़कम पमर्च गया है दा लीला में लीला होटल में बम की सूचना मिली है और बताया जा रहे है जो होटल का ही एक स्टाफ है लैंड लाइन हो सकती है मौग्डिल से कहा जारा था लेकिन अब कहा जा रहे मौग्डिल नह인 है अब ही फिल्हाल क्या सामने आ रहे है सामने आ रहे हैं निकल कर UX थरीं इस तरिके से 11 बचंज मुझ नदे के लीला होटल में जब गोला है तो कहीं ना कहीं जो आफरा तफरी का महूल है वो बनिया और साथ ही साथ जब जिला पर्शाशन और गुरुग्राम पुलिस को इसकी सूचना दी गई तो वो भी मोके पोचें लेकिन अब करीबं तेड़ गंटे से ज्यादा किया समय हो गया आप तमाम जो अधिकारी हैं वो मोके जिसने पूरे जो घटना है जो आज बंप की जो सूचना इस होटल में तो वो कहां से थी क्यों किस तरीके की रही और ऐसे में कहीं ना कहीं परिशाशन की कहीं ना कहीं चिंताय बढ़ जाती क्योंकि दिली गुरुग्राम बोर्डर पर यह होटल पांस जा रही होता तो कही का माहूल है अभी भी करीबन सेक्टो जो लोग हैं वो होटल के बार मौझूद है और साथ ही साथ अब होटल के आजवास बैरिगेटिंग जरूर कर दिया रहा हूँ तमाम जो मोल है उसको खाली कर दिया गया है क्योंकि इस तरीके के जब सूचना मिलते हैं तो कहीं ना कहीं जिलापरशाचन और गुरुगराम पुलिस की कहीं ना कहीं जो चिंता हैं वो बढ़ जाती हैं क्योंकि इस तरीके से गुरुगराम में आए दिन जो हम बात करें क्राइम का गराव बढ़ रहा है और उसी बीच अब एक बं की सूचना मिलते है तो कहीं ना कहीं एक बड़ी खबर हो जाती है तो ऐसे में कही न है कि तमाम जो अला देखारी है मॉखे पर और जो बंस्कोर्ट की जो टीम है वो कही न होगी है वो कारिय में जूटी है अभी कैसे संचे हालाथ बने हुए है सभी करमशारियों को क्या होटल से निकाल कर कहीं शिप्ट किया गया है कैसे हालात अभी बने हैं जी बिल्कुर सिर्फी तमाम जो स्ताफ था उसको होतल से बाहर निकाल लिया गया और साथ ही साथ जिस तरीके से साथ में मोल मोल को भी आदे मोल को भी खाली करा देगा है क्योंकि बंक की सूचना मिलने के बाद कहीं न कहीं अफरा तपरी का महौल जरूर था और कहीं न कहीं अब जो सिच्वेशन उसको थोड़ा सा कंट्रोल जरूर कर लिया गुरूगराम पुलिस की दिवान हुआ पर है हाईडरोलिक मसीन से भी करें अफजाच में जूट गई है क्योंकि जिस तरीके से अब बंस को उटकी जो टीम है वो लगातार अपना काम जरूर करिया और साथ ही साथ जो तमाम जो दमकल विवाकि गाडिया है वो के बेपोचके एक रैस्क्यू है वो किया जा रहा है कि क्या आकिर कास ज दे लेकिन फिलाल सहे अभी आपको क्या पता चल पाया है कि क्योंकि बताया बात्यार का ही स्टाफ है लینड लाईन ऑपरेटर है जिसके पास बं होने की सूचना है तो क्या यह फोटल में ही मौजूद था किया इसे भी पूछ़तार हो रही है जो बिल्कुल जिस तरीके से सूचना आने के पास जब गुर्बराम पुलिस मौके बोची तो जो अपरेटर है उससे पूछताज तो की जारी है साथ ही साथ जो होतल मैनेजमेंट के जो अधिकारी है उनसे भी पूछताज की जारी है कि आकिरकार ये कोल कहां से आई कोन वेक् कर सूचना दी अब नंबर्स की भी जाच हो रही है पता चलेगा कि आखर ये कॉल आया कहां से था और संजे अभी आप बता रहे है कि अब जाकर शुरू हुई है आपने कहा कि बम निरोदक दस्ता है जो वो भी पहुँचा हुआ है ये जानकारी मिलने के बाद और कौन- करें गुरोग्राम पुलिष के आला दिकारी मोके पें तीन वहां पर मोके पर और साथ तक तमाम जो होटल मैनेज्मेन्ट का स्टाफ की बाद करो मैनेज्मेंट की बात कुई तमाम लोगों को होटल से भार कर दिया करीबंद 200-300 मिटरी दूरी पर उनको शुरक्षी सक्षा पर लेके जाए गए और साथ ही साथ बेरिगेट लगा दी गए है अब उस होटल या फिरमोल की बात को तमाम जो विकल उन पर भी रोक लगा दी गई है क्योंकि जब तक इस पूरे जो मामले की कहीं ना कहीं जिस तरीके से तफ्टीश की जा रही है हर पहलू से रैच्कुट क कहां से आया कैसे उसको सूचना मिली और उसको कैसे पदा दे कि हाँ पर बम है उस तमाम पहलू से अब गुरुग्राम पुलिस और तमाम जो टीमें है वो उस रैस्क्यू में जुट गई है बिलकुल संजे आप बने रहे हैं हमारे साथ और इस बीच दर्शकों को हम तस्व है तो यहां पर आने वाले जो गेस्ट होते हैं वो उनमें कई बड़े चेहरे भी शामिल होते हैं और अक्सर देखा जाता है कि दलीला के जो गेस्ट है या स्टाफ है वो अलग होता है तो अभी गेस्ट को किस तरह से कहां पर भीजा गया है उनको कहां रखा गया है होटल क कि तरफ से पिर्कुल तमाम जो उस गैस थे उनको सुरक्षिस स्थान पर दूसरे होटल में कहीं ना कहीं ना कहीं लोगों के लिए काफी परेशानी जरूर हुई लेकिन अब ही यही है कि तमाम जो टीमें वो रैस्क्यू में जुटी हुए है रैस्क्यू की बात पता लगे गए आखिर कार यह सूचना किस ने दी और क्यों दी देखे सारी जानकारी जो है बात में ही सामने आएगी लेकिन संजे जब इस तरह की खबरे उड़ती है तो अपने आप में दह्षरत का बहुल तो बन ही जाता है अफरत अफरी होना लाज़मी है क्योंकि कोई भी करमचारी होगा या वहां का गैस्ट होगा अगर वो यह चीज सुनेगा कि जहां पर वो मौजूद है इस वक जहां पर रुका हुआ है वहां पर एक बम हो सकता है तो अपने आप में वो भी घबरा जाएगा तो ऐसे में situation को control किस तरह से किया गया क्या भगदर का महौल भी संजे देखने को मिला था तो देखिए होटल को खाली कराया गया है अब तालीला होटल से ये खबर साबने आई जहाँ पर फाइट स्टार होटल में बम की सूचना मिली और ये सूचना मिलने के बाद हरकम पमच गया हाला कि अभी जाच हो रही है जाच के बाद जी चीज़े जो है वो साफ हो पाइटी कि किसी तरफ से ये पोन कॉल किया गया और कहा से ये जानकारी मिली कि होटल में बम हो सकता है कि अ घर ये जानकारी मिली के सकता है झाल झाल